आज की प्रोटीन रिच डिश देखने के बाद आपको प्रोटीन की जुरूरत कभी नहीं पड़ेगी बहुत सारे विवेज ने रिक्वेस्ट किया था कि कुछ हेल्दी और नुट्रिशिस डिश में उनके साथ शेर करो तो आज में लेके आईँ एक सूपर हेल्दी सालेट जो की है प्रोटीन सालेट बिना टाइम वेस्ट करें चलो इसको बनाते तो प्रोटीन सालेट के लिए एक बाउल में लेंगे बॉयल चने इसको मैंने साथ से आठ गंटे सोक करके बॉयल कर लिया है इस आरक ग्रेट सोर्स वेजटेरियन प्रोटीन सालेक बनाने के लिए इनको एक बाउल में डालेंगे इनको हमें उतना ही बॉयल करना है कि इनकी उपर की लेर ना निकले ये थोड़े खिले खिले दिखें तो मैंने लगभग दो कप चने लिये हैं अब हम डाल रहे हैं अनदर रिज सोर्स व प्रोटीन पनीर जिसे कि हम सबको पता है पनीर के अंदर प्रोटीन की मातरा भरपूर होती है उसके बाद डालेंगे 1 cup chopped tomatoes, इनको मैंने बारीक-बारीक काट लिया है फिर हम डालेंगे अपने salad के अंदर chopped onions उसके बाद बिना चिले nicely cut and diced cucumber, which is a good source of fiber अब हम डालेंगे roasted peanuts, again, which gives us high protein and healthy fat उसके बाद डालेंगे sprouts, यह अंकुरित moon dal मैंने market से ली है आप इसको बहुत असानी से घर पे बना सकते हैं डाल को एक राद भिगो के दिन बर सूती कपड़े में लपेट कर रखे आपकी डाल अंकुरित हो जाएगी अंकुरित होने से इसकी protein की मातरा और बढ़ जाती है Lastly, डालेंगे इसमे freshly chopped coriander leaves, यानि की धनियापत्ता protein salad की हमारी सभी high on protein ingredients डल गए है इस salad में डलने वाली एक-एक चीज हमारे लिए बहुत healthy है अब बनाएंगे हम इसके लिए seasoning उसके लिए एक बाउल में लेंगे एक चमच olive oil ये oil डालना optional है, आप चाहें तो ना डाले ये salad को थोड़ा glossy look देता है and no doubt, it is a very good oil as it contains high amount of antioxidants which are very good for us उसके बाद लेंगे एक चमच lemon juice, again a good source of vitamin C to give it a little tangy taste उसके बाद लेंगे हम एक चमच नमक, आधा चमच काला नमक, एक चमच चाट मसाला और आधा चमच भुना हुआ जीरा थोड़ी सी काले मिट्च टेस्ट के लिए and हाँ, black pepper is also a good source of iron अपनी सीजनिंग को अब हम अच्छे से मिला लेंगे, इससे हमारा सालड बहुत ही चटपटा और पैपरी बनेगा इसको अब हम अपने बड़े वाले बाउल में फिला कर पोर कर लेंगे और उपर से डालेंगे finely chopped green chili, यहाँ पर मैंने दो छोटी छोटी हरी मिर्च ली है अब सभी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे ताकि हमारी सीजनिंग के फ्लेवर हमारे सालड में अच्छे से मिक्स हो जाए एक चीज का ध्यान रखें कि हमें सभी vegetables लगभग चने के साइज के कट करने हैं और छोली के साथ-साथ इसमें आप sprouted काले चने भी डाल सकते हैं अगर थोड़ा continental taste देना है तो Italian seasoning भी डाल सकते हैं तो लोग हमारा protein salad बनके तयार है, feel free to add whatever you like जैसे की dry fruits, fruits, pomegranate, जो भी सबजी है fruit आप पसंद करते हैं आप इस salad के अंदर डाल सकते हैं हमारा high on protein salad बनके तयार है, चलो इसको taste करते हैं कि ये बना कैसा जब भी आप salad का नाम सुनते होगे तो आपके दिमाग में आता होगा कि कुछ फीका या फिर टेस्टलेस होगा पर इस salad के साथ ऐसा बिलकुल लेंगे हैं क्योंकि इसके नडला है अमचूर, लेमन और सॉल्ट जो कि इसको खुप चटपटा टेस्ट दे रहता है आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं, खुद खाएं और दूसरों को भी खिलाएं और जब आप इसको बनाएं तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपकी रेसिपी कैसी बनी है आपको मेरी वीडियो पसंद आएं तो मेरे चनल आशिमास किचन को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलें ताकि मेरी सभी न्यू वीडियो की अप्लोड आपके पास उसी वक्त पहुंच आए मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में अंटल दें टेक केर गुडबाई एंड हापी कुकिंग विद आशिमास किचन